स्वागत है दोस्तों आपका आपके अपने YouTube channel Kirtiman future classes में। दोस्तों आज आप लोग सीखेंगे क्लास नाइन्थ का रेखाएं और कोण पर आधारित क्वेश्चन। तो अगर आपने इससे पहले वाले पार्ट को नहीं देखा है तो उसको ज़रूर देखिएगा। इस पर तीन पार्ट ऑलरेडी बन चुके हैं। अगर आपने उसको नहीं देखा है तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप देख सकते हैं। तो इसमें दूसरा टॉपिक है shirshabhimukh kon. अगर आपने रेखीय युग्म को नहीं पढ़ा है तो उसको ज़रूर पढ़िएगा। तो दूसरा टॉपिक है shirshabhimukh kon. तो दोस्तों shirshabhimukh kon किसे कहते हैं? जब दो रेखाएं एक दूसरे को किसी बिंदु पर प्रतिच्छेदित करती हैं तो प्रतिच्छेदन बिंदु पर बने कोणों में आमने सामने के कोण को shirshabhimukh kon कहते हैं। दोस्तों जब एक रेखा को किसी दूसरी रेखा प्रतिच्छेदित करती है, जब एक रेखा को कोई दूसरी रेखा प्रतिच्छेदित करती है तो दोस्तों क्या होता है, ये एक रेखा थी, ए ए बी एक रेखा थी। दोस्तों देखिए ए बी एक रेखा थी जिसको सी डी ने उसे प्रतिच्छेदित कर दी, यानी छेद करते हुए निकल गई। तो जब दो रेखाएं एक दूसरे को किसी बिंदु पर, किसी बिंदु पर यानी यहाँ ओ पर, मूल बिंदु ओ पर प्रतिच्छेदित करती हैं हैं तो प्रतिच्छेदन बिंदु पर बने, यहाँ प्रतिच्छेदन बिंदु पर बने कोणों में आमने सामने के कोण को shirshabhimukh kon कहते हैं। यानी एक कोण इसके बराबर होगा, ए वाला कोण इसके बराबर होगा, यानी कोण ए ओ डी बराबर होगा कोण सी ओ बी के और कोण बी ओ डी बराबर होगा कोण ए ओ सी के। तो यहाँ से क्या हो जाएगा दोस्तों, कोण, कोण ए ओ डी, तो ए ओ डी बराबर होगा दोस्तों, ए ओ डी बराबर होगा सी ओ बी के, यानी बी ओ सी के। तो कोण बी ओ सी के, जो कि यही क्या होते हैं, shirshabhimukh kon में सम्मुख कोण आपस में बराबर होते हैं। इसी प्रकार बी ओ डी, तो कोण बी ओ डी बराबर होगा दोस्तों, बी ओ डी बराबर होगा ए ओ सी, तो कोण ए ओ सी क्या हो गया, shirshabhimukh kon में सम्मुख कोण आपस में बराबर होते हैं। तो ए कोण इसके बराबर होगा, ए कोण इसके बराबर होगा। इस पर चलिए कुछ हम आधारित क्वेश्चन बताते हैं, सिंपल सा क्वेश्चन, उसको जरूर देखिए। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, देखिए इस प्रकार यदि क्रॉस में ऐसे इस प्रकार यदि गुणा के रूप में बना आ जाए तो आप समझ जाइएगा कि यह कौन सा कोण है, shirshabhimukh kon है। तो shirshabhimukh kon में आपस कोण, आपस के आमने सामने के कोण बराबर होते हैं, आमने सामने की कोण क्या होते हैं, बराबर होते हैं। तो क्या दिया गया है, कोण ए ओ डी, ए ओ डी बराबर 45 अंश, यानी यहाँ जो कोण बन रहा है 45 अंश का बन रहा है। तो बोल रहा है कि ए ओ सी, ए ओ सी और निकालना है बी ओ डी, हाँ बी ओ डी निकालना है। तो देखिए दोस्तों अगर आप इसे छुपा लेते हैं, देखिए जैसे ओ सी को अगर आप ऐसे छुपा लेते हैं तो देखिए रैखिक युग्म बन जा रहा है, रेखी युग्म। अगर इसको आप हटा देंगे इस रेखा को तो एक रेखा पर कोई दूसरी रेखा है तो यानी रेखी युग्म बन रहा है। तो रेखी युग्म का फार्मूला क्या होता है दोस्तों, कोण ए ओ डी, तो ए ओ डी प्लस कोण बी ओ डी, कोण बी ओ डी बराबर 180 अंश होता है। इसको जरूर देखिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो देखिए ए ओ डी का मान कितना दिया है, ए ओ डी कोण ए ओ डी का मान 45 अंश, तो 45 रख, अंश रख देंगे और यहाँ कोण क्या हो जाएगा, बी ओ डी हो जाएगा इज इक्वल टू 180 अंश। तो यहाँ से कोण बी ओ डी बराबर क्या हो जाएगा, 180 अंश माइनस का 45 अंश। तो इसको घटा देंगे दोस्तों क्या निकल कर आएगा, इसको घटाएंगे 135, 135 अंश क्या हो जाएगा, कोण बी ओ डी बराबर 135 अंश हो जाएगा। यानी दोस्तों क्या हो गया, कोण B O D, B O D बराबर 135 अंश। तो दोस्तों shirshabhimukh kon में क्या होते हैं, सम्मुख कोण बराबर होते हैं। तो यानी बी ओ डी बराबर किसके होगा, ए ओ सी के। तो shirshabhimukh kon से लिख देंगे, shirshabhimukh kon से। तो shirshabhimukh kon में क्या होते हैं, सम्मुख कोण बराबर होते हैं, यानी बी ओ डी। तो हम लिख देते हैं कोण बी ओ डी बराबर क्या होगा, कोण ए ओ सी। तो कोण A O C is equal to क्या हो जाएगा, 135 अंश। यानी दोनों का मान क्या निकल कर आएगा, इसका भी 135 अंश, इसका भी 135 अंश, क्योंकि ए वाला कोण जो होगा वही कोण ए होगा। अगर इसका भी पूछता तो ये 45 है, तो दोस्तों ए भी 45 हो जाएगा। आशा करते हैं आपको समझ में जरूर आया होगा। चलिए दोस्तों ए ओ डी की जगह हम अगर यहाँ हम लिख देते हैं, अगर पैंसठ अंश दिया होता ए ओ डी की जगह पर कोण ए ओ डी बराबर पैंसठ अंश दिया होता तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि बी ओ डी कितना निकल कर आएगा। कमेंट बॉक्स में आप क्या बताएंगे, B O D, B O D का मान क्या निकल कर आएगा। यदि ए ओ डी का मान पैंसठ अंश दिया है तो कोण बी ओ डी का मान क्या निकल कर आएगा, इसे आप हल करके इसका उत्तर कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिएगा। आशा करते हैं आपको समझ में ज़रूर आया होगा। समझ में आया हो तो लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ शेयर नहीं करते हैं आप लोग, शेयर ज़रूर कीजिएगा, शेयर कर कीजिएगा। नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा और ऑल पर सेट कीजिएगा। इस प्रकार आपको किसी भी क्लास में प्रॉब्लम है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, हम उसके भरपूर कोशिश करेंगे आप तक वीडियो अवेलेबल कराने के लिए। तो दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करिएगा, लाइक कीजिएगा। धन्यवाद। चलिए फिर मिलेंगे इसके अगले पार्ट में, तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद, वंदे मातरम।